सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपको मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। नमस्कार दोस्तों, welcome to स्वाद SAFAR AUR ZINDAGI। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पराठों की रेसिपी। ये स्पेशल पराठे इसलिए हैं क्योंकि ये प्याज और टमाटर के हैं। बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है। आपने शायद ऐसे इसे कभी नहीं बनाया होगा। बहुत आसानी से बन जाती है, फटाफट से बन जाती है। टेस्टी इतनी लगती है कि आप एक बार बनाएंगे तो बस आपके घर में रोज़ ब्रेकफास्ट में यही बनेगा। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो प्याज ली है, दो टमाटर लिए हैं, दो हरी मिर्च ली है और थोड़ी सी धनिया ली है। इस प्याज को छील के और इन सबको मैं अच्छी तरीके से बारीक बारीक काट लूँगी धोकर। अब मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है और प्याज, टमाटर, हरी धनिया, हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक, इन सबको एकदम बारीक काट लिया है। अदरक को मैंने थोड़ा सा घिस लिया था। अब सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि इस पराठों को बनाते टाइम आपकी प्याज और टमाटर एकदम बारीक कटे होने चाहिए। अगर थोड़े से भी बड़े आपने इसे काटा तो आपको बेलने में बहुत प्रॉब्लम होगी। तो बिल्कुल बारीक से भी बारीक जो साइज़ होता है वो काटिए, घिसिए मत, नहीं तो ये अपना पानी छोड़ देंगे। तो मैंने इसको एकदम बारीक बारीक काट लिया है और थोड़ा सा अदरक था उसको मैंने किस लिया था, वो डाल दिया। अगर आप अदरक और हरी मिर्च नहीं डालना चाहते तो आप मत डालिए, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। और ये सब मैंने डाल दिया। अब मैं इसमें आधा चम्मच सौंफ डालूंगी और इसके साथ मैं इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालूंगी। इसके साथ मैं इसमें एक चम्मच भर के धनिया पाउडर डालूंगी और आधे चम्मच से भी कम मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाला है और थोड़ी सी इसमें ज़ीरा डाला है, आधा चम्मच जितना। आधा चम्मच जितना मैंने इसमें आमचूर डाला है। अगर आप आमचूर नहीं डालना चाहते तो आप इसके बदले इस नींबू का रस भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया, ये किचन किंग मसाला है। और अब इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अब मैंने यहाँ पर नमक अभी नहीं डाला है। नमक हम तब डालेंगे जब हम पराठे एकदम बनाना बेलना स्टार्ट कर देंगे। अगर पहले से स्टार्टिंग में ही नमक डाल देंगे तो ये सारी सब्जियाँ अपना पानी छोड़ देगी और पराठे बेलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो इन सब मसालों को मिक्स करके मैं इसको साइड में कर लूँगी। अब मैं इसका आटा तैयार कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है। इसमें मैं एक चम्मच अजवाइन को हाथों से रब करके डाल दूँगी। मैं इतने आटे में छः से सात पराठे बना रही हूँ और आटे में थोड़ा सा मैं नमक डालूँगी इतने आटे के टेस्ट के हिसाब से। और इसके साथ एक इम्पॉर्टेंट चीज़, इसमें मैं एक चम्मच भर के घी डालूँगी। ये छोटी चम्मच है इसलिए दो चम्मच डाल रही हूँ। ऐसा करने से हमारे पराठे ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, बहुत टेस्टी बनेंगे। लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें तेल का भी मोयन दे सकते हैं। तेल डाल रहे हैं तो एक बड़ा चम्मच भर के तेल डाल दीजिए। और घी डालने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो घी डाल के एक बार ट्राई कीजिए। अब हमें इसका एकदम सॉफ्ट आटा गूंथना है। जितना नरम और बढ़िया आटा गूंथा रहेगा हमारे पराठे उतने ही टेस्टी बनेंगे। तो इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर कर के मैं पानी डाल डाल के गूंथ रही हूँ।
अब बहुत से लोग क्या करते हैं ना कि गुनगुने पानी से आटा गूँथते हैं, तो अगर आप वैसे करना चाहते हैं तो वैसे भी कर सकते हैं, पर नॉर्मल जो सादा पानी है रूम टेम्परेचर वाला, उससे भी ये बहुत अच्छे से रेडी हो जाएगा। मिक्स कर लीजिए। और ये पराठे बहुत ही यूनिक है। आपने आलू के पराठे, गोभी के पराठे, मूली के पराठे बहुत खाए होंगे, लेकिन ये प्याज और टमाटर का पराठा है। ये ऐसी चीज़ है जो हमारे घर में हमेशा अवेलेबल होती है। कभी भी आप निकालिए, दो टमाटर और प्याज को काटिए और फटाफट से इस पराठों को बना दीजिए। इसको इतने टेस्टी बनते हैं ये कि इसके साथ ना आपको सब्जी की ज़रूरत है, ना चटनी की ज़रूरत है, बस ऐसे ही उठाइए और खा जाइए। चाय के साथ सुबह इसको नाश्ते में बनाइए, बहुत अच्छे लगते हैं। तो मेरा आटा एकदम रेडी है। अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए इसी तरीके से रख दूँगी, उससे ये और अच्छे से फूल जाएगा और एकदम अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। आप चाहें तो किसी गीले कपड़े से इसको ढक के भी रख सकते हैं। तो पाँच मिनट बाद मैं इसको चेक करूँगी। अब मैं पराठे बनाने जा रही हूँ तो मैं इसमें नमक मिक्स कर दूँगी। बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे, इतने मसाले के हिसाब से ही डालेंगे, क्योंकि आटे में हमने पहले से डाला हुआ है नमक को, तो बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। हाथों से इसे मिक्स कर दूँगी, उससे ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और फटाफट से अब इसके पराठे बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने आटे का एक पोर्शन ले लिया है और ये पराठे थोड़े से मोटे होते हैं तो इसको थोड़ा सा मोटा ही बनाएंगे। और अब मैं इसको अपनी फिंगर्स की हेल्प से प्रेस करते हुए इस तरीके से गोल कर दूंगी। आराम से हो जाएगा। अगर आप चाहें तो बेलन से इसको बेल के भी बड़ा कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। और ये जो आटा है अगर आपका चिपक रहा है तो आप इसमें तेल लगा सकते हैं, परथन लगा सकते हैं, सूखा आटा लगा सकते हैं। तो थोड़ा सा सूखा आटा भी लगा के दिखा देती हूँ। और मैंने इसमें थोड़ा सा तेल लगाया था तो मेरा आटा बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। अब मैं इसमें स्टफिंग डालूंगी, अच्छे से डालेंगे, भरे भरे पराठे ही अच्छे लगते हैं खाने में। और अब इसको अच्छी तरीके से फोल्ड कर देंगे, जैसे हम बाकी के सारे पराठों को ऊपर से फोल्ड करते हैं, इसको भी वैसे ही करना है। और इसको अच्छी तरीके से दबा देंगे। अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात, पहले इसमें सूखा आटा लगा के इसको अपनी फिंगर्स से दबा दबा के जितना बड़ा आप कर सकते हैं उतना बड़ा कर दीजिए, जिससे जो अंदर की स्टफिंग है ये चारों तरफ अच्छी तरीके से फैल जाए, ताकि जब हम इसमें बेलन लगाए तो ये बिल्कुल भी ना फटे। अच्छी तरीके से मैं इसमें सूखा आटा लगा दूंगी और अब बिल्कुल हल्के हाथों से इसमें बेलन चलाना है। ध्यान से करिए, ये बिल्कुल भी नहीं फटेंगे, ज़रा सी भी स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। बस जैसा जैसा मैं बता रही हूँ वैसे ही आप मेरी रेसिपी को फॉलो कीजिए, मेरे इंस्ट्रक्शंस को। एकदम एग्जैक्ट आपके मेरे जैसे टेस्टी पराठे बनेंगे। ज़रा सी भी मेरी स्टफिंग बाहर नहीं आई। और देखिए कितने अच्छे से बेल गया। मैं इसे जितना बड़ा चाहूँ उतना बड़ा कर सकती हूँ। तो मैंने इसको तवे में डाल दिया और अब मैं इसको सेकने के लिए पहले इसमें कोई भी तेल घी कुछ भी नहीं लगाऊंगी, पहले सूखा सूखा इसे सेक लूँगी ताकि हमारे जो प्याज और टमाटर है वो अच्छे से पक जाए। और जब ये दोनों साइड से थोड़ा सा सिक जाएगा तब मैं इसमें तेल डालूंगी।
और मैं इसको तेल में सेक रही हूँ, आप चाहे तो घी में, बटर में, मक्खन में, जिसमें चाहे उसमें सेक सकते हैं, सब में ये बहुत अच्छे लगते हैं। तो थोड़ा थोड़ा इसमें तेल लगाते जाएंगे और दबा दबा के मैं इसको सेकूँगी अच्छी तरीके से। ऊपर से हमें इसको एकदम क्रिस्पी करना है, गोल्डन ब्राउन कलर देना है, उससे इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और खाने में एकदम करारे लगते हैं, टेस्टी लगते हैं। और साइड साइड से एकदम फूले फूले से बढ़िया पराठे बन गए हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। और स्पेशली इन पराठों के साथ मेरी बचपन की यादें जुड़ी है। हमें मम्मी टिफ़िन में यही वाले पराठे देती थी, बस प्याज और टमाटर के पराठे और इसके साथ आम का अचार, मज़ा आ जाती थी खाने में। तो ये आज भी मेरे उतने ही फेवरेट हैं। मैं जब मेरा मन करता है इसे ज़रूर बनाती हूँ। मेरे घर में इसे सब बहुत पसंद करते हैं। तो इसी तरीके से मैं इसको बना लूँगी। और देखिए हमारा पराठा सिक गया। मैं एक और आपको स्टफिंग करके भर के बता देती हूँ। इसको मैं इस तरीके से बेलन से बेल के बता रही हूँ, अगर आप ऐसे बनाना चाहते हैं तो। इसको इस तरीके से रोटी बनाइए, स्टफिंग डालिए और बस अपनी जो फिंगर्स है उससे एक बार प्रेस करके एक बार में दबा दीजिए। एकदम परफेक्ट जो बॉल होती है आटे की वो बन के तैयार हो गई। अब इसमें सूखा आटा लगाएंगे और इसको थोड़ा सा उंगलियों से बड़ा कर देंगे। अगर आप चाहें, आपको लग रहा है कि आपका बेलने में फट जाएगा या आप नहीं इसको हैंडल कर पा रहे हैं, तो आप अपनी फिंगर से ही दबा दबा के इसको बड़ा कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर बेलन लगा रहे हैं तो बिल्कुल हल्के हाथों से धीमे धीमे इसको बेलिए, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आसानी से बन जाएगा। बिल्कुल यूनिक और टेस्टी पराठा है। सुबह के नाश्ते में बनाइए, बच्चों के टिफ़िन में बनाइए, जब भी आप इसको खाना चाहें और तब भी बना दीजिए। मैं तो डिनर में भी बना लेती हूँ, मुझे बहुत पसंद है और इसके साथ मुझे कुछ भी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसको भी मैं फटाफट से सेक लूँगी सूखा और इसमें फिर तेल लगा दूँगी। अगर आप घी से सेक रहे हैं तो शायद इसमें और अच्छा टेस्ट आए, पर मैंने कभी भी ट्राई नहीं किया। मैं हमेशा तेल में ही बनाती हूँ क्योंकि मेरी मम्मी ऐसे ही बनाती थी, तो मैं उन्हीं की रेसिपी फॉलो करती हूँ। एकदम टेस्टी हमारे पराठे बन गए हैं। और जैसे मैंने प्रेजेंट करके बताया था स्टार्टिंग में कट करके, मम्मी हमें टिफ़िन में वैसे ही कट करके देती थी, तो हमें बहुत मज़ा आता था ऐसे उठा उठा के खाने में। तो आप बच्चों को इसी तरीके से बना के इसके ट्रायंगल पीस कट करके टिफ़िन में दीजिए, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। तो एक एक करके मेरे सारे पराठे ऐसे ही बन गए। देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आ गया, फूले फूले सॉफ्ट पराठे हैं। और इसको सुबह से रात तक भी आप रखे रहेंगे ना, ये इतने ही सॉफ्ट और टेस्टी लगेंगे। आप बना के रख दीजिए, जब खाना है, ट्रैवल में जा रहे हैं तब भी आप इसे ले जा सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं अपने सारे पराठे बना लूँगी। जितना मैंने आपको मेजरमेंट बताया था उसमें मेरे सात से आठ पराठे बन गए मोटे मोटे।
आप और ज़्यादा बनाना चाहते हैं, कम बनाना चाहते हैं, वैसा ले लीजिए। तो बस हमारे सुपर टेस्टी प्याज और टमाटर के पराठे बनके तैयार हैं। आप इसे अचार के साथ, चटनी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेंगे। मैं थोड़ी सी चटनी के साथ आज इसे सर्व कर रही हूँ। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमें इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं S S Z dot zero five zero five पर।